अभी औरंगाबाद पुलिस कह रही है कि हम भाषण देख रहे हैं और उसके बाद उस पर कार्रवाई करेंगे। मैं दो मुद्दों पर आपसे बात करना चाहता हूं। पहला मुद्दा जो है, जो आप पर आरोप लगाया गया कि जैसे raj thackrey को संजय राउत ने कहा कि ये तो हिंदुओं के owaisi है, उनका कहने का मतलब यह है कि हिंदुओं के वोट बांटने के लिए, काटने के लिए raj thackrey को भारतीय जनता पार्टी आगे कर रही है और आप पर भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों के वोट काटने के लिए आगे कर रही है, यह सरकार आरोप लगाती है। अब यह आरोप वो इसलिए लगा रही है, उन्होंने एक एग्जाम्पल यह दिया हुआ है कि जब कर्नाटक में हिजाब को लेकर विवाद चल रहा था, महाराष्ट्र में सब कुछ शांत था, लेकिन आपके पार्टी के मालेगांव के विधायक मौलाना मुफ्ती इस्माइल, उन्होंने मालेगांव में उसको लेकर मोर्चा निकाला। आपके पार्टी के जिलाध्यक्ष बीड़ के तुकार लुकमान फारूकी, उन्होंने वहां पर जाकर बैनर लगाया कि हिजाब is our right, पहले हिजाब फिर किताब। वो कह रहे हैं कि एक तरफ मुसलमानों को भड़काने की कोशिश AIMIM करती है और दूसरी तरफ हिंदुओं को भड़काने की कोशिश raj thackrey कर रहे हैं, जिसके वजह से सरकार पर संकट पैदा हो, कानून सुव्यवस्था की स्थिति पैदा हो। औरंगाबाद में raj thackrey गए ही इसलिए क्योंकि वहां पर AIMIM आपकी पार्टी का रुतबा है, वहां पर आपका सांसद है, आपके वहां पर विधायक जीतकर आ चुके हैं दो हज़ार चौदह में, और औरंगाबाद सिटी में AIMIM की अपनी ताकत वहां पर है और इसीलिए वहां पर इस तरीके की रैली ली गई।
देखिए, हमारी ताकत है ये औरंगाबाद की जनता का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, और उसी ताकत की वजह से हम लोग औरंगाबाद की अमन को खराब होने नहीं देना चाह रहे थे। तो रहा सवाल हिजाब का, संजय राउत को अगर वो थोड़े पढ़े लिखे हैं तो आर्टिकल छब्बीस पढ़ लें, फ्रीडम ऑफ रिलीजन पढ़ लें।
हम्म हम्म
अरे भाई, अगर मेरे को प्रोटेस्ट करने का राइट नहीं है क्या महाराष्ट्र में? मुफ्ती इस्माइल जो प्रोटेस्ट किए बिल्कुल सही किए। हिजाब मुसलमान महिला,
कर्नाटक में हुए मुद्दे पर महाराष्ट्र में प्रोटेस्ट करना यानी महाराष्ट्र के मुसलमानों को भड़काना, यह कहने का मतलब है।
अरे क्यों कोई भड़काना नहीं है, कोई भड़का कोई भड़काना नहीं है। क्या महाराष्ट्र में अगर कर्नाटक में कोई गलत काम हो रहा है तो क्या महाराष्ट्र में उसके लिए आवाज नहीं उठनी चाहिए? क्या नहीं उठनी चाहिए आवाज? अगर संविधान का वायलेशन हो रहा है तो क्या देश खामोश बैठना चाहिए कि नहीं नहीं वहां हो रहा है यहां क्यों नहीं थे? मुफ्ती इस्माइल साहब ने जो किया वो बिल्कुल सही किया और मुझसे पूछ कर किया। मैं उन्हें कहा कि बिल्कुल पीसफुल प्रोटेस्ट होना चाहिए, पीसफुल प्रोटेस्ट करिए, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। और रहा सवाल के कांग्रेस को फायदा नुकसान फायदा, ये संजय राउत कब से सोचना शुरू कर दिए कांग्रेस का फायदा नुकसान? क्या वो कांग्रेस के क्या मैनेजर बन चुके हैं, हैं? कौन सा देख रहे हो? अरे भाई, हमने तो क्या वहां पर सुनिए, औरंगाबाद में तो ने सरकार देखिए, जब चुनाव हो रहे थे विधानसभा के, यही संजय राउत कोई यही क्या कह रहे थे owaisi के बारे में, AIMIM के बारे में, और ये कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस के शरद पवार साहब क्या कह रहे थे कि owaisi को वोट मत दो, शिवसेना को और भाजपा को रोकना है।
तो साथ में सरकार चला रहे हैं, साथ में सरकार चला रहे हैं।
जब चुनाव हो गए तो आपने तीनों मिलकर शादी कर ली, निकाह कर लिया। और हमने औरंगाबाद की सीट किसको हराया? हमने शिवसेना को हराया। औरंगाबाद की जनता ने शिवसेना को हराया वहां से। उसको उस बात का बड़ा पेट में दर्द होता है।
तो इसीलिए इनको कह रहे भाई मेरे को कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने के लिए मुझे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। मैं अगर मेरी बेटी, मेरी बहन, मेरी माँ हिजाब पहनती है तो उनका कॉन्शियस डिसीजन है, संविधान इजाजत देता है उनको, और मेरे दीन का, रिलीजन का एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ है। मगर तो आप ये बोलेंगे कि मसला मत उठाओ। अरे भाई, तुम्हारे लीडर के घर के सामने अगर कोई प्रोटेस्ट करना चाह रहा था, कुछ पढ़ना चाह रहा था, मैं उस पर अग्री नहीं करता हूं जो नवनीत राणा ने किया, तो घर के सामने आएंगे तो सेडिशन लगाएंगे। और औरंगाबाद में आकर पूरे महाराष्ट्र को अल्टीमेटम कोई देता है तो तुम फूला बरसाओगे उसके ऊपर, इसलिए क्योंकि मुसलमान को गाली दे रहे।
असद भाई, असद भाई, आपके सांसद औरंगाबाद के आ, आ, उन्होंने कहा है, इम्तियाज जलील, उनका यह कहना है कि हम भी कह सकते हैं बहुत सारी चीजें, खा, खास करके कल के भाषण के बाद बोला कि जिस भाषा में raj thackrey बात कर रहे हैं उसी अंदाज में हम लोग भी जवाब दे सकते हैं, लेकिन कानून सुव्यवस्था का सवाल है, लॉ एंड ऑर्डर का सवाल है, हम उसका पालन करेंगे। उसके साथ आगे वो ये भी कह रहे हैं कि सरकार को सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के मुताबिक निर्णय लेना चाहिए। वो loudspeaker की बात शायद कर रहे हैं, क्योंकि इसके मामले में महाराष्ट्र सरकार ने एक ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई थी जिसमें आपके पार्टी के नुमाइंदे भी गए थे और वहां पर जाकर उन्होंने कहा कि हम loudspeaker नहीं निकालेंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का आदेश का पालन भी होना चाहिए। तो एक तरफ आपकी भूमिका रहेगी कि loudspeaker नहीं उतारेंगे और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है, जो ऑडियो लेवल्स कम करने को लेकर है या जो ध्वनि प्रदूषण को लेकर है, उसका पालन किस तरीके से होगा? raj thackrey मुद्दा ही इसीलिए मिल रहे हैं क्योंकि आपकी तरफ से उसको मुद्दा दिया जा रहा है। वो ये कह रहे हैं कि अगर loudspeaker उतारे तो ये मुद्दा ही नहीं रहेगा। तो क्या इस पर AIMIM की भूमिका क्या रहेगी और आने वाले समय में इसको लेकर कानून सुव्यवस्था का सवाल महाराष्ट्र में खड़ा होगा क्या?
अरे भाई, ये होते कौन है? तुम निकालो loudspeaker निकालो, नहीं तो मैं ऐसा कर दूंगा, मैं गोली मार दूंगा, एक बार हो जाने दो। अरे क्या हो जाने दो एक बार? तुम होते कौन हो? तुम तुम इस तरह धमकी देते हो तुम महाराष्ट्र के पूरी स्टेट को। अरे आज शिवसेना की सरकार है, कल नहीं रहेगी, किसी और सरकार बने, कोई कोई थ्रेटन करेगा क्या देश को और देश के स्टेट को? जहां तक loudspeaker की बात है तो अभी loudspeaker अब क्यों याद आया तुमको? क्या सरकार को नहीं मालूम कौन सा loudspeaker परमिशन चल रहा है, नहीं चल रहा है? सब बकवास कर रहे हैं। देखिए, एक बात समझिए, जो पूरे देश में मुसलमानों के खिलाफ बीजेपी संघ परिवार ने जो ऐलान जंग कर चुकी है, जो नफरत का तूफान फैला चुकी है, जहर फैला चुकी है, उसी का हिस्सा है ये, उसी का हिस्सा, और कुछ भी नहीं है इसमें।